नमस्कार, EXAM HAPPY BY JHARKHAND channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों जुड़ चुका हूं मैं यहां पर आप सभी के लिए झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा 2024 की तैयारी को लेकर के। तो आपको बताते चले, झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा 2024 बहुत ही जल्द आपका यहाँ पर होने जा रहा है। इतने कम समय में आपकी तैयारी करने में बहुत ही यहाँ पर दिक्कत हो सकती है। आपको बताते चले, इसी के साथ बाज़ार में बहुत तरह के बाजारू किताब, प्रैक्टिस बुक आ गए हैं और आप क्या करेंगे कि यहीं से बाजारू किताब या प्रैक्टिस वर्क बुक लेकर के आप तैयारी करेंगे और उस तैयारी के बाद आपका यहाँ पर रिजल्ट होने वाला है जीरो। ठीक है, तो आपको बता देते हैं कि यदि आप झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा चाहे आप वन टू फाइव या सिक्स टू एट किसी में भी परचम लहराना चाहते हैं तो अभी न्यू सिलेबस के अनुसार आपको यहाँ पर जो है जैक परीक्षा ले रही है और जैक जो भी परीक्षा लेती है आप अनुकरण कीजिएगा 2013 का या 2016 का, तो आपका सारा प्रश्न जो था वो जे सी आर टी या जैक के किताब से आए हुए थे। लेकिन फिर भी लोगों ने बहुत तरह तरह के यहाँ पर परीक्षाओं का किताब पढ़ा जिसमें रिजल्ट बहुत ख़राब हुआ था। लेकिन जिन लोगों ने यहाँ पर J C R T text book का पढ़ा था वो यहाँ पर पूरा अपना परचम लहराए थे और वो पास कर गए थे। तो देखिए, आपको बताते चलें, यदि आप परचम लहराना चाहते हैं तो आपको हम यहाँ पर अपने चैनल पर only for J C R T text book का पूरा कंप्लीट नोट्स यहाँ पर आपको हम करवाते हैं। उसके साथ ही साथ आपको यहाँ पर पूरा तैयारी, उसका पीडीएफ, उसके साथ उसका रिकॉर्डेड क्लास, उसके बाद लाइव क्लास, उसके बाद ऑफलाइन, सारी चीज़ें हम आपको यहाँ पर प्रोवाइड करते हैं। तो आप JTET की तैयारी करना चाहते होंगे और एक से पाँच या छः से आठ में परचम लहराना चाहते होंगे तो आप अभी हमारे यहाँ से कोर्स लेकर के जुड़ सकते हैं। तैयारी शुरू कर दी गई है। तो यहाँ पर सबसे पहले एडमिशन लेने का एक ऑफर चल रहा है, पहले आओ पहले पर पाओ के तर्ज पर सिर्फ सौ कैंडिडेट का अभ्यर्थियों का नामांकन यहाँ पर पाँच सौ रुपये में किया जाएगा। यानी एक सौ पाँच, एक से पाँच में आप नामांकन कराना चाहते हैं तो पाँच सौ रुपये लगेंगे और छः से आठ में नामांकन किसी भी सब्जेक्ट में करना चाहते हैं तो आपको पाँच सौ रुपये यहाँ पर लग रहा है। आप जल्दी से अपना नामांकन कर लेंगे और J C R T text book पर आधारित सारे नोट्स पी डी एफ देखना नहीं भूलेंगे। आपको एक बार फिर हम बता देते हैं, अभी आकलन परीक्षा हुई, उसमें इस नोट से जितने लोगों ने एडमिशन लिया था उनका रिजल्ट बहुत ही अच्छा रहा है। अगर किसी ने लिया है तो आप पता कर सकते हैं। और सहायक आचार्य का पेपर थ्री का भी अभी जो कंडक्ट नोट्स चल रहा था उसमें भी बहुत ज़्यादा प्रश्न आपको यहाँ से हूबहू भिड़े हैं इससे। तो आपका आगे JTET में भी भिड़ने वाला है। आप सभी सिर्फ जुड़ जाइएगा क्योंकि यहाँ विभिन्न राज्यों के JTET परीक्षा का हल प्रश्न पत्र भी आपको हम प्रैक्टिस के रूप में करवाने वाले हैं। तो परीक्षा देखिए एक दो दिन तीन दिन भी बचा है, तो आप यहाँ से अगर आप नहीं क्लासेस ज्वाइन कर पाएँ तो आप लास्ट में देखिए चार सौ निन्यानवे रुपये में नोट्स यहाँ से आपको मिलेंगे। आप लेकर के ज़रूर परचेज करके वह परीक्षा में जाने से पहले पढ़ लीजिएगा। यदि कम पढ़कर और ज़्यादा कम प्रश्न पढ़कर और ज़्यादा अंक उठाना चाहते हैं तो आपके पास मात्र एक ही ऑप्शन एक ही है, वो है आपका J C R T text book. तो आप देखना नहीं भूलेंगे। यदि आप नोट्स बना लिए हैं तो बहुत अच्छा बात है, अगर नहीं बनाए हैं तो आप यहाँ से एडमिशन ले लीजिएगा या नहीं तो यहाँ से नोट्स परचेज करके एक बार अवश्य पढ़ लीजिएगा। पाल वंश का स्थापना किसने किया? पाल वंश का स्थापना किसने किया? धर्मपाल ने, देवपाल ने, गोपाल ने या कोई नहीं, ठीक है। तो पाल वंश का जो संस्थापक था वो आपका कौन था? गोपाल थे, ठीक है। पाल वंश का संस्थापक गोपाल, याद रखिएगा, पाल से गोपाल, यानी पालने वाला कौन थे? गोपाल थे। तो पाल वंश का संस्थापक जो थे वो आपका गोपाल थे, एकदम बहुत बार। और ये एमवीवीआई प्रश्न ये भी आपका पूछा गया प्रश्न है आपके झारखंड के परीक्षा में। अगला है, पाल वंश के शासक किस धर्म को मानते थे? जो पाल पाल वंश थे उसके शासक लोग किस धर्म के अनुयायी थे? जैन धर्म, बौद्ध धर्म, ईसाई धर्म या कोई नहीं। तो पाल वंश के जो संस्थापक थे वे मानते थे आपको बौद्ध धर्म को। किस धर्म को ज़्यादा मानते थे? बौद्ध धर्म को पाल वंश के संस्थापक ज़्यादा मानते थे। याद रखिएगा, पाल वंश के संस्थापक बौद्ध धर्म को मानते थे। गुर्जर प्रतिहार साम्राज्य का संस्थापक माना जाता है। गुर्जर प्रतिहार साम्राज्य का संस्थापक माना जाता है किसको? बीरेश को, करेश को, हरिचंद्र को, मूलचंद्र को, किसको माना जाता है? तो गुर्जर प्रतिहार जो साम्राज्य हुआ ये आपका, उसका संस्थापक जो है हरिचंद्र थे। कौन थे? गुर्जर प्रतिहार साम्राज्य हरिचंद्र थे। जेएसएससी के एग्जाम में एक बार आपको आया हुआ है। चोल वंश का संस्थापक कौन था? चोल वंश का संस्थापक उस्ताचल, विजयालय, परासिलक्रम या कोई नहीं, ठीक है। तो चोल वंश का जो संस्थापक था वो कौन था? विजयालय था। चोल वंश का संस्थापक कौन था आपका? विजयालय था।
चुंबकीय सुई की दिशा ज्ञात करने का यंत्र है कंपास, बैरोमीटर, थर्मामीटर, स्पीडोमीटर, ठीक है। देखिए यही प्रश्न आपका जो है यहाँ पर पूछा गया। देखिए यह प्रश्न कहाँ से है, तो यह प्रश्न आप देख लीजिए क्लास सेवन का जो है उसमें यहाँ पर चुंबक, फिजिक्स का चुंबकीय तत्व जो प्रश्न है वह चैप्टर से दिया गया है। और हमारे यहाँ से जो नोट्स परचेज किए थे देखिए उनको यह प्रश्न सेम टू सेम हूबहू लिखा हुआ उस एग्जाम में आया है। चुंबकीय सुई की दिशा ज्ञात करने का यंत्र क्या है, तो इसका राइट आंसर देखिए क्या होगा। चुंबकीय सुई की जो दिशा ज्ञात की जाती है वो कंपास सुई की तरह से की जाती है, ठीक है। तो ये दिशा ज्ञात करने का यंत्र, इसका राइट आंसर कंपास होता है। बैरोमीटर द्वारा वायुमंडलीय दाब, थर्मामीटर द्वारा शरीर का ताप उष्मा मापा जाता है, स्पीडोमीटर द्वारा गाड़ी की चाल, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर देखिए इससे प्रश्न पूछा जा रहा है, तो आप इसका भी पेपर थ्री का देने जा रहे हैं तो आप तैयारी कर लीजिएगा। और अभी जिनका पेपर वन और टू हिंदी नहीं है उनका अभी जो है चार तारीख तक समय है। अभी भी जैसे ही वीडियो आप देखते हैं आपको यहाँ से हैंड रिटन नोट्स जो है पूरा बना हुआ है, चैप्टर वाइज बना हुआ है, जो कि बहुत ज़्यादा आपका एग्जाम में पेपर थ्री में भीड़ रहा है। तो आप पेपर थ्री के लिए यहाँ से नोट्स एक बार परचेज करके अवश्य सभी को पढ़ लीजिएगा। बहुत ही कम कीमतों पर आपको उपलब्ध करा दिया जा रहा है। आप यहाँ से पूरा J C R T text book का सब पढ़ लीजिए, सब चीज़ आपका बना हुआ है, ठीक है। चलिए देखिए दूसरा प्रश्न क्या आया हुआ था, आप भी इस तरह से तैयारी कर लीजिएगा।
विद्युत आवेश का मात्रक है, विद्युत आवेश का मात्रक है कूलम्ब, एम्पियर, मीटर प्रति सेकेंड या हर्ट्ज, ठीक है। तो देखिए विद्युत आवेश जो चार्ज होता है उसका मात्रक क्या होता है? कूलम्ब होता है, कूलम्ब होता है। ये कहाँ से है? तो ये क्लास टेंथ का जेसीईआरटी टेक्स्ट बुक से पूछ दिया गया है प्रश्न आपका, ठीक है। एम्पियर किसका होता है? विद्युत धारा का। मीटर प्रति सेकंड किसका होता है? चाल का। और हर्ट्ज किसका होता है? आवृत्ति का मात्रक होता है, ठीक है। तो इस तरह से पूरा देखिए ये भी प्रश्न आपका जो है यहाँ पर आपको जो किताब है उसमें बना हुआ है आपको नोट्स में, तो यहाँ से भी एक प्रश्न भिड़ गया है। तो इस तरह से प्रश्न आ रहे हैं आपके सभी जो है यहाँ पर लगभग टेंथ स्तर के प्रश्न आपको पेपर थ्री में भिड़ रहा है, तो आप सभी जरूर देख लीजिएगा। कुछ कुछ प्रश्न हाई लेवल का है, लेकिन जो ये स्मृति पर आधारित है, जो यहाँ पर कुछ स्टूडेंट की तरफ से बताया गया जिन्होंने परीक्षा दिया उसी के आधारित हमने आपको बना दिया है, ठीक है। विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र है, विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र क्या है? C A O, C A O H two, C A O C L two या सी एच फोर क्या होगा, ठीक है। सी ए ओ क्या हो गया? कैल्शियम ऑक्साइड बिना बुझा हुआ चूना। C A O H two क्या हो गया? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जिसको बुझा हुआ चूना कहते हैं। और C A O C L two क्या कहते हैं? कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। और इसी को हम लोग कहते हैं विरंजक चूर्ण और इसी को कहते हैं हम लोग ब्लीचिंग पाउडर, ठीक है, इसी को कहा जाता है। और सी एच फोर क्या होता है? मीथेन होता है। तो विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र अदम देखिएगा तो ये भी क्लास टेंथ का केमिस्ट्री से पूछ दिया गया है आपका प्रश्न। तो विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र क्या होता है? C A O C L two या कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड होता है। तो यहाँ से आप नोट्स लेना एकदम नहीं भूलेंगे। अभी देखने के बाद आपको मोबाइल नंबर दिया गया है, इस मोबाइल नंबर से तुरंत संपर्क करें। और यहाँ से पेपर थ्री जो आपको 200 मार्क्स का है, जो सबसे ज़्यादा आपको मेरिट में काम करने वाला है, पेपर थ्री में कभी भी चूकिएगा नहीं। और यहाँ से आपको हम देखते हैं कि 60% प्रश्न किसी भी प्रकार से भिड़ेगा। आप जहाँ भी तैयारी कर रहे हैं तैयारी कीजिए, लेकिन यहाँ से नोट्स लेकर के पढ़ना एक बार नहीं भूलिएगा। जीभ का मुख्य कार्य है भोजन को लार से मिलाना, निगलने में सहायता करना, बोलने में सहायता करना, सभी। क्या होगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर देखिए हो जाएगा सभी। ये सभी जीभ का मुख्य कार्य है, मुख्य फंक्शन आपका है। अमाशय में कौन सा रस स्रावित होता है? जो हमारा अमाशय है उसमें कौन सा रस जो है स्रावित होते रहता है? पेय रस, जठर रस, पिठर रस या कोई नहीं। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? जठर रस। ये देखिए कहाँ से है, तो ये क्लास सिक्स का प्रश्न का बना हुआ है, क्लास सिक्स से पूछा गया है आपका। और ये भी किस सेक्शन से है? तो बायोलॉजी सेक्शन से है, ठीक है। और ये नोट्स में जो आपको है हमने बना दिया था और यहाँ से लोगों को भीड़े हैं और बहुत अच्छे मार्क्स भी आ रहे हैं लोगों को अबर बार। इसलिए आप यहाँ से जिनका अभी तक एग्जाम नहीं हो पाया है और अभी तक हमसे नहीं जुड़ पाए हैं तो वो अभी भी समय है, आप ज़रूर देख लीजिए। बहुत ही कम प्रश्न बना हुआ है, सभी इंपॉर्टेंट प्रश्न केवल चैप्टर वाइज बने हुए हैं, तो सभी को एक बार जरूर देखिए। मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि का नाम बताइए। पिट्यूटरी ग्रंथि, यकृत ग्रंथि, लार्वा ग्रंथि या कोई नहीं, क्या होगा, ठीक है। तो मानव शरीर के सबसे बड़ी ग्रंथि को हम लोग क्या कहते हैं? यकृत ग्रंथि कहते हैं। मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि होती है। और ये आपको जेएसएससी में और पहले भी पूछा गया था और देखिए आपके भी परीक्षा में यहाँ पर आया हुआ था। ये सभी किसका है? तो ये क्लास सेवन का है, ठीक है, ये किसका है? क्लास सेवन का है। नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं हम लोग यहाँ पे। C plus O two C O two किस प्रकार की रासायनिक अभिक्रिया है? वियोजन अभिक्रिया, संयोजन अभिक्रिया, विस्थापन अभिक्रिया या द्विविस्थापन अभिक्रिया, किस प्रकार की ये रासायनिक अभिक्रिया, ठीक है। देखिए C plus O two C O two क्या है? यह एक संजोग हो रहा है। क्या है? कार्बन और ऑक्सीजन जुड़ करके एक नए पदार्थ यौगिक का निर्माण कर रहे हैं, तो जिसमें दो यहाँ पर तत्व जो आपस में मिल करके एक नए यौगिक का निर्माण करते हैं, तो उस तरह की अभिक्रिया को संयोजन अभिक्रिया कहा जाता है। तो ये संयोजन अभिक्रिया में जाएगा और ये किसमें? क्लास टेंथ का रासायनिक अभिक्रिया फर्स्ट चैप्टर का केमिस्ट्री का ही दे दिया गया है, ठीक है। तो यहीं से पूछा गया था, तो आप सभी इसी से तैयारी कीजिए। जैसे आर टी टेक्स्ट बुक से अभी बहुत समय है, अभी भी आपको यहाँ पर तैयारी करने के बाद बहुत ही अच्छा मेरिट आ सकता है। रोगियों के आँख, कान, नाक, गले इत्यादि की जांच में कौन सा दर्पण का उपयोग किया जाता है? एक नंबर एक हज़ार एक बार आने वाला प्रश्न अभी तक के सभी परीक्षा में है और आपके भी परीक्षा में यहाँ पर मेमोरी पर आधारित जैसा बताया गया यह प्रश्न आया हुआ था। उत्तल लेंस, उत्तल दर्पण, अवतल दर्पण क्या होता है, ठीक है। तो देखिए अवतल दर्पण के तरफ से क्या होता है, बहुत बड़ा जो होता है, कोई भी चीज़ जो होता है बहुत बड़ा दिखता है, तो अवतल दर्पण के द्वारा रोगियों के आँख, नाक, कान, गले इत्यादि का जांच किया जाता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? अवतल दर्पण। देखिए बहुत है, रक्त के छानने की विधि को क्या कहते हैं? यूरिया, उत्सर्जन, अपोहन या आकर्षण, क्या कहते हैं, ठीक है। रक्त छानने की विधि को यहाँ पर अपोहन कहा जाता है, डायलिसिस कहा जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न था और ये नोट्स में बना हुआ था और यहाँ से लोगों को भीड़े हैं, जिन्होंने भी नोट्स लिया वो सभी यहाँ पर बहुत ही अच्छे प्रश्न स्कोरिंग करके आ रहे हैं। तो जैसे आर टी टेक्स्ट बुक से जितने लोग पढ़ के गए सभी का रिजल्ट बहुत ही अच्छा है। आप भी परीक्षा में जाने से पहले एक बार जरूर पढ़ लीजिएगा। इसमें सुचालक पदार्थ है लकड़ी, प्लास्टिक, कागज या कोई लोहा, ठीक है। सुचालक पदार्थ क्या है? तो ये देखिए सुचालक कौन होते हैं? जिनसे होकर के विद्युत धारा का प्रवाह हो जाता है उसको हम लोग सुचालक के अंतर्गत रखते हैं। तो लकड़ी से विद्युत धारा का प्रवाह नहीं होता है, प्लास्टिक में नहीं होता है, कागज में नहीं होता है, इसलिए इसका राइट आंसर क्या होगा? लोहा होता है। लोहा विद्युत का क्या होता है? सुचालक होता है। प्राकृतिक पदार्थ में सबसे अधिक कठोर पदार्थ कौन है? चांदी, सोना, हीरा या यहाँ पर कहिए ग्रेफाइट। क्या है प्राकृतिक पदार्थों में सबसे अधिक कठोर पदार्थ? बहुत ही एमबीबीआई प्रश्न था, परीक्षा में जाने से पहले हमने बोला भी था यहाँ सभी अभ्यर्थियों को, और देखिए वही हुआ जो हमने बोला और वही हुआ जो जेसीईआरटी से आया। तो इससे प्राकृतिक पदार्थों में अब तक का सबसे कठोर पदार्थ जो होता है वो क्या कहा जाता है? हीरा होता है, ठीक है, हीरा यहाँ पर होता है। अगला प्रश्न है, दो ओम और तीन ओम के दो प्रतिरोध को श्रेणी क्रम में जोड़ने पर समतुल्य प्रतिरोध क्या होता है, ठीक है। तो प्रतिरोध का संयोजन जो होता है एक श्रेणी क्रम में होता है और एक जो होता है यहाँ पर आपका समांतर क्रम में होता है, ठीक है। एक को हम लोग क्या कहते हैं, समांतर क्रम में हम लोग जोड़ते हैं, एक को श्रेणी क्रम में।
तो श्रेणी क्रम में जोड़ने पर उसका समतुल्य प्रतिरोध क्या होता है, तो सभी को जोड़ देना रहता है, तो दो ओम और तीन ओम को जोड़ लीजिएगा, जो आएगा वही आंसर होगा। तो क्या होगा, दो ओम और तीन ओम कितना होता है, पाँच ओम होता है, तो इसका राइट आंसर पाँच ओम होगा। तो देखिए न्यूमेरिकल भी कुछ कुछ पूछे जा रहे हैं जो आपको आएंगे, लेकिन यह न्यूमेरिकल जो है क्लास टेंथ का हमने जो दिया था उसमें जो क्लास करवाया गया था उसमें यह प्रश्न था और यह प्रश्न आपको भिड़ा भी है, ठीक है। लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक क्या है, मीटर है, धारा है, डायोप्टर है या वेबर है, ठीक है। लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक क्या है, डायोप्टर।
व्यक्ति में कुल कितनी हड्डियां होती है? एक वयस्क व्यक्ति में कुल कितनी हड्डियां होती है? एम वी वी आई प्रश्न है। ये प्रश्न अब तक एक हज़ार एक बार परीक्षा में, अगर सभी परीक्षा का जिक्र कीजिएगा तो बार बार ये पूछा जाता है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, लेकिन इसमें भी लोग मिस्टेक करते हैं, ठीक है। तो एक वयस्क व्यक्ति में कुल कितनी हड्डियां होती है, तो आपका हो गया यहाँ पर दो सौ छः, ठीक है। कितना हो गया, दो सौ छः। अगला है, हमारे शरीर की सबसे बड़ी हड्डी कौन होती है? यह भी प्रश्न जेएसएससी में पूछ दिया गया है। और ये देखिए किसका प्रश्न है, जेसीईआरटी टेक्स्ट बुक का है। तो जेसीईआरटी को फॉलो करना भूलिएगा नहीं। देखिए आप और भी किताब देख रहे हो, लेकिन उसमें आपको क्या है, एक सौ प्रश्न आप पढ़िएगा और जेसीईआरटी में चैप्टर में कितना प्रश्न मिलेगा, बीस प्रश्न मिलेगा। इस एक सौ में से एक मिलने की संभावना, लेकिन इस बीस में से दो और तीन मिलने की संभावना बनी हुई रहती है झारखंड के एग्जाम में। इसलिए जेसीईआरटी क्या ही ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको पढ़ के जाना है। तो हमारे शरीर की सबसे बड़ी हड्डी कौन होती है, फीमर उसको कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं, फीमर, और उसको कहते हैं जांघ की हड्डी, ठीक है। फीमर होती है वो जांघ की हड्डी और सबसे बड़ी हड्डी मानी जाती है। अगला है, हमारे शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन है? हमारे शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन है? यह भी प्रश्न जेएसएससी का पूछा गया प्रश्न है, ठीक है। तो हमारे शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन है, फीमर, कंदुका, स्टेप या कोई नहीं है। तो देखिए हमारे शरीर में जो सबसे छोटी हड्डी होती है वो नाम मात्र की होती है, वो होती है स्टेप। उसको क्या कहते हैं, स्टेप। क्या लगता है, स्टेप उसको कहते हैं। और कौन सी हड्डी होती है, कहाँ होती है, तो कान की हड्डी होती है। किसकी हड्डी होती है, वो कान की हड्डी होती है। कान को आप जब छुइएगा ना तो उसमें हड्डी ना मात्र के मिलेगा, लेकिन कहीं एक छोटा सा हड्डी कान में होता है, उसी को स्टेप कहते हैं और सबसे छोटी हड्डी वो होती है, ठीक है। अगला है, कंधा एवं कमर में कौन सी संधि पाई जाती है? एकदम देखिए इंपॉर्टेंट प्रश्न, कंधा और कमर में कौन सी संधि पाई जाती है, ठीक है। आप याद रखिएगा कंधा और कमर में कौन सी संधि पाई जाती है। तो देखिए कंदुक, कौन सा संधि होता है, कंदुक ना, कंदुक खलिका संधि इसको कहते हैं। कंधा और कमर में कंदुक कैसे याद रखिएगा, कंधा और कमर में कौन सी संधि पाई जाती है कैसे याद रखिएगा। तो देखिए यहाँ पर ऑप्शन दे रहा है कंदुक, कंदुक खलिका संधि दिया है ना, कंदुक खलिका, खलिका संधि, बॉल एंड सॉकेट जॉइंट दिया है। तो कंदुक में देखिए कंदुक यही लिखा हुआ है ना, तो देखिए कन से याद रखिएगा कंधा, कन से क्या याद रखिएगा कंधा, और क से क्या याद रखिएगा कमर। एकदम देखिए इसी में आपका ऑप्शन में ही आंसर छिपा हुआ रहता है, ठीक है। तो कंधा और कमर में कौन सी संधि पाई जाती है, तो कंदुक खलिका संधि पाई जाती है, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा,
केहुनी एवं घुटनों में कौन सी संधि पाई जाती है? केहुनी एवं घुटनों में कौन सी संधि पाई जाती है? अब देखिए, केवाड़ी लगाते हैं ना, केवाड़ी केवाड़ी लगाते हैं तो यहाँ पर कब्जा देते हैं, कब्जा देते हैं ना, कब्जा देते हैं। एक केवाड़ी क्या होता है, पूरा गोले गोले नहीं घूम जाता, एक साइड जाके लॉक हो जाता है, दूसरा साइड नहीं जा पाता। तो उसी तरह से आप देखिएगा कोहनी और घुटना क्या होता है, तो एक साइड आप मोड़ सकते हैं, एक साइड जा कर के लॉक हो जाता है। जब भी आप देखिएगा तो जैसे ये आपका हाथ है तो इसको आप कीजिएगा तो क्या कीजिएगा, ऐसे ऐसे है, अभी इसको हम खूब करेंगे तो ऐसे सीधा कर सकते हैं। अब इसको नीचे नहीं ला सकते हैं, ऊपर ऊपर ले जा सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आके लॉक हो जाए फिर ऐसे सीधा होगा, नीचे नहीं आ सकता। तो वही केवाड़ी वाला होता है। और केवाड़ी में कब्जा जिसको हिंज कहते हैं हम लोग, ठीक है, तो वही हिज संधि होता है। केहुनी और घुटना में हिज संधि पाया जाता है, सिर्फ एक और ही एक ही दिशा में आप गति कर सकते हैं, ठीक है, जैसे दरवाजे का कब्जा होता है, ठीक है। गर्दन तथा सिर को जोड़ने वाली संधि और कलाई की संधि कौन सी संधि है? गर्दन तथा सिर को जोड़ने वाली संधि कौन सी संधि? कंदुक खलका संधि, हिज संधि, धुराग्र संधि या पसली पिंजल संधि, ठीक है। तो ये क्या होता है? दुराग्र संधि होता है। इस संधि में शरीर के अंग आगे पीछे बाएं दाएं घुमाया जा सकता है, ठीक है। ये में आगे पीछे बाएं दाएं चाहो तो घुमाया जा सकता है, तो उसको हम लोग धुराग्र संधि कहते हैं। जबड़ा एवं कपाल के बीच में कौन सी संधि पाई जाती है? जबड़ा और कपाल, ठीक है, जबड़ा और कपाल में कौन सी संधि? कंदुक खलिका संधि, हिज संधि, अचल संधि, धुराग्र संधि, ठीक है। कंदुक खलिका संधि किस में हो गया? कंधा और कमर में हो गया। हिज संधि किस में हो गया? तो हिज संधि आपका घुटना में हो गया, ठीक है, और यहाँ पर केहुनी में हो गया। और यहाँ पर एक धुराग्र संधि किस में? तो धुराग्र संधि आप जिसको घुमा सकते हैं उसमें हो गया। और देखिए जबड़ा और कपाल, इसको जो होता है इम, यहाँ पर अचल संधि होता है, इमूवेबल ज्वाइंट होता है, ठीक है। जबड़ा को हम क्या करते हैं, घुमा नहीं सकते, वो एक जगह एकदम स्थिर रहता है। और कपाल भी क्या होता है, इसको भी घुमा नहीं सकते, एक जगह स्थिर रहता है ना, इसलिए इसको क्या कहते हैं, इमूवेबल ज्वाइंट। क्या कहते हैं, इमूवेबल ज्वाइंट, या इसी को हम लोग कहते हैं अचल संधि। इसी को क्या कहते हैं, अचल संधि, इमूवेबल ज्वाइंट के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो चलिए, जबड़ा एवं कपाल को घुमाया नहीं जा सकता है, यह स्थिर रहते हैं, इस पर किसी प्रकार गति नहीं दिया जा सकता, इसलिए इसको अचल संधि, मतलब एक ही जगह पर आपका फिक्स रहता है, उसको कुछ भी आप नहीं कर सकते हैं, ठीक है। मेरुदंड कितनी छोटी अस्थियों से मिलकर बनी है? मेरुदंड जो होता है हमारे रीढ़ की हड्डी मेरुदंड, वो कितनी छोटी छोटी अस्थियों से मिलकर बनी हुई होती है? तीस, इकतीस, बत्तीस या तैंतीस, ठीक है। देखिए इसका राइट आंसर है तैंतीस। कितनी छोटी छोटी अस्थियों? तैंतीस से। किसान का मित्र किसको कहा जाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न, किसान का मित्र किसको कहा जाता है? अब तक बार बार परीक्षा में पूछा गया है, आपके परीक्षा में हो सकता है आ जाए, ठीक है। तो किसान का मित्र किसको कहा जाता है? केचुआ, घोंघा, तिलचट्टा या कोई नहीं, ठीक है। तो किसान का मित्र जो होता है वो किसको कहा जाता है? केचुआ को कहा जाता है, ठीक है। ये क्या करता है? तो मिट्टी को पोला कर देता है, जिससे मिट्टी उपजाऊ बनती है और इसमें बहुत अधिक जो है उर्वरा शक्ति आता है।
जल की रानी किसको कहते हैं? मछली, केचुआ, तिलचट्टा या सांप? ये भी प्रश्न जेएसएससी में पूछा गया, जल की रानी किसको कहते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मछली। सब कुछ जेसीईआरटी, सारा कुछ जेसीईआरटी, सब जगह जेसीईआरटी। और झारखंड में एग्जाम लेना है, नौकरी लेना है तो जेसीईआरटी को पढ़ करके जाना है, ठीक है, एक बार ज़रूर पढ़ना है। तो आप जेसीईआरटी का सारा नोट्स, पीडीएफ, वीडियो लेना एकदम नहीं भूलिएगा, सारा कुछ यहाँ से यहाँ पर आपको मिल रहा है, ठीक है। मछली के शरीर की आकृति कैसी होती है? पेलिक्लैम, धारा रखिए, पर्वतनुमा या गुच्छ गुहा होता है, कैसा होता है, ठीक है। तो मछली के शरीर की आकृति कैसी होती है? धारा रेखीय होती है, ठीक है। ये जो मछली हम लोग बनाते हैं मछली, ठीक है, उसमें क्या होता है? तो धारा रेखीय होता है। यहाँ पर, यहाँ पर ऐसे ये धारा रेखीय होता है। मछली के शरीर की आकृति धारा रेखीय होती है। सर्प का शरीर को आगे और पीछे कौन धकलता है? वलय, धारा रेखीय, उपास्थि या कोई नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर ये सर्प का शरीर आगे और पीछे जो होता है उसके नीचे का जो वलय होता है वो आगे धकलता है। किसानों की मिट्टी को पोला कौन बनाता है? देखिए प्रश्न पूछा गया था, किसानों की मिट्टी को पोला कौन बनाता है? केचुआ, तिलचट्टा, घोघा या कोई नहीं। तो किसान का मित्र केचुआ को कहा जाता है और केचुआ जो होता है मिट्टी को पोला बनाता है, जिससे मिट्टी की मिट्टी उपजाऊ होता है और बहुत अधिक फसल उसमें पैदा होता है, इसलिए किसानों को मिट्टी का पोला केचुआ बनाया जाता है, ठीक है। कौन नवीकरणीय संसाधन का उदाहरण है? इसमें कौन नवीकरणीय संसाधन का उदाहरण है? वायु, जल, मिट्टी या सभी, ठीक है। तो देखिए वैसे संसाधन जिसका नवीकरण, जिसको दोबारा बहुत ही जल्द निर्माण हो जाता है, बहुत जल्द ही बन जाते हैं, तो उसको हम लोग यहाँ पर क्या कहते हैं? नवीकरणीय संसाधन। वायु का निर्माण हर समय होता रहता है, इसकी तो समाप्ति ही नहीं जाएगी, इसके समाप्ति के बाद मानव का अस्तित्व समाप्त हो जाएगा, इसलिए यह जो है नवीकरणीय है। जल जो होता है एक जल चक्र चलते रहता है, कभी समाप्त होता है और बहुत जल्द उसी, उसी सीजन में फिर से वह आ भी जाता है, इसलिए नवीकरणीय है। मिट्टी का भी वही बात है, ये सभी जो है नवीकरणीय संसाधन के अंतर्गत आते हैं। जो नोट्स परचेज करते हैं उनके लिए देखिए यहाँ पर बनाया हुआ है, वैसे संसाधन जिसको दोबारा बहुत जल्दी निर्माण किया जा सकता है नवीकरणीय संसाधन कहते हैं। देखिए आपको बता दे रहे हैं यहाँ पर देखिए इतिहास का सिक्स टू एट तक का पूरा कंप्लीट एक एक वीडियो क्लास वाइज कर दिया गया है और इतिहास का ऐसा दस ट्रिक से आपको एक हज़ार प्रश्न याद करवा दिया गया है। तो सारा वीडियो लेना नहीं भूलिएगा, सारा नोट्स लेना नहीं भूलिएगा। बस कुछ ही दिनों में आपको सारे सब्जेक्ट का टेंथ तक का कंप्लीट हो जाएगा। बस आप जुड़ जाइए जितना जल्दी, क्योंकि समय निकलते जा रहा है और आप जुड़ेंगे नहीं तो ये जो आपका देखिए अभी समझिए आपका ये अभी ही पढ़ने का समय है, उस दिन से तो इंतजार कर रहे हैं, यही क्रैश कोर्स चल रहा है जो कि बहुत चीप रेट पर आपको हम ही दे रहे हैं, प्रोवाइड कर रहे हैं, किसी भी चैनल पर आपको नहीं है। सिर्फ यहाँ का क्लास आप देख लीजिएगा ना तो सभी क्लास से आपको रिमूव होना पड़ेगा, समझ गए। तो इसमें कौन अनवीकरणीय संसाधन है? तो कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस। वैसे संसाधन जिसकी एक बार समाप्ति हो जाने के बाद बनने में लाखों या करोड़ों वर्ष लग जाते हैं, तो वैसा संसाधन को अनवीकरणीय संसाधन कहते हैं, जिसमें कोयला भी आता है, पेट्रोलियम भी है, प्राकृतिक गैस, ये सब सब हर समय नहीं मिलते हैं, ठीक है। यहाँ पर नोट्स बना हुआ है, वैसे संसाधन जिसकी एक बार समाप्ति हो जाने के बाद दोबारा निर्माण होने में सौ से ज़्यादा वर्षों तक का समय लग जाता है और नवीकरणीय संसाधन कहलाता है। और ये प्रश्न आपका, ये परिभाषा भी इस तरह से दे करके पूछ दिया जाता है। प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना का शुभारंभ किया गया। प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना का शुभारंभ कब किया गया? 2014 ईस्वी, 2015 ईस्वी, 2016 ईस्वी या 2018 ईस्वी कब किया गया? ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 2016 ईस्वी में। इसमें कौन मानव निर्मित संसाधन है? ठीक है, अभी आपको बताए थे मानव निर्मित संसाधन किससे कहते हैं, आपको जानना जरूरी है, तभी इस प्रश्न का जवाब दे पाइएगा। ठीक है, तो मानव के द्वारा बनाया गया संसाधन, मानव के द्वारा बनाया गया वस्तु, मानव के द्वारा बनाई गई चीजें, वो सभी जाएगी मानव निर्मित संसाधन में। ठीक है, तो अब बताइए आप यहाँ पर कैंसर उपचार की दवा किसने बनाया? मानव ने बनाया है। किसने बनाया? मानव ने। रेलगाड़ी का निर्माण किसने किया? मानव ने। सड़क का निर्माण कौन करवाता है? मानव। तो मानव के द्वारा जो चीज़ बनाया जाएगा वो सभी मानव निर्मित संसाधन में जाएगा। और यहाँ पर देखिए कैंसर उपचार के द्वारा मानव बनाया है, इसलिए मानव निर्मित संसाधन है। रेलगाड़ी का निर्माण मानव के द्वारा करवाया गया, मानव निर्मित संसाधन है। सड़क का निर्माण मानव के द्वारा करवाया गया, मानव, यानी राइट आंसर इसका डी हो जाएगा, सभी हो जाएगा। ठीक है, चलिए, इनमें कौन प्राकृतिक संसाधन है? इनमें कौन प्राकृतिक संसाधन है? नदी, सड़क, मानव या कोई नहीं। ठीक है, प्राकृतिक संसाधन जो प्र, जो प्रकृति द्वारा प्राप्त होता है उसको प्राकृतिक संसाधन कहते हैं। और नदी मानव द्वारा नहीं बनाया जाता, ये प्रकृति द्वारा प्रदत्त है, इसलिए यह प्राकृतिक संसाधन है। सड़क मानव द्वारा बनाया जाता है, इसलिए मानव निर्मित संसाधन है। और मानव खुद एक संसाधन है जिसको मानव संसाधन कहते हैं। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो गया? प्राकृतिक संसाधन कौन है? इसमें प्राकृतिक संसाधन जो है आपका नदी है। कौन सा है? नदी है। ठीक है, थार मरुस्थल कहाँ स्थित है? राजस्थान, मंगोलिया, सीरिया या सभी जगह। थार मरुस्थल कहाँ स्थित है? ठीक है, तो थार मरुस्थल आपको जानते हैं, ये राजस्थान में स्थित है। सारंडा वन कहाँ पाया जाता है? जेएसएससी में देखिए पूछा गया था, सारंडा वन कहाँ पाया जाता है? बिहार, गुजरात, राजस्थान या झारखंड, किस राज्य में पाया जाता है? तो देखिए सारंडा जो है झारखंड राज्य में है। ठीक है, झारखंड राज्य का वन है और बहुत ही विस्तृत और बहुत ही विशाल वन है। ठीक है, भारत में कृषि योग्य भूमि कितना प्रतिशत है? भारत में कृषि योग्य भूमि कितना प्रतिशत है? जेएसएससी में दो बार ये प्रश्न आ गया, देखिए। ठीक है, और कहाँ कहाँ छिपा हुआ है? तो जेसीईआरटी टेक्स्ट बुक में छिपा हुआ है और क्लास एट का एक्सरसाइज दो में। ठीक है, मिल रहा है ना? मिल रहा है बहुत ज़्यादा, संतावन प्रतिशत, बत्तीस प्रतिशत, पैंतीस प्रतिशत या कोई नहीं। तो भारत में कृषि योग्य भूमि कितना प्रतिशत है? संतावन प्रतिशत है। ठीक है, भारत में कितना प्रतिशत भाग पर वन पाया जाता है? सत्रह प्रतिशत, भारत में कितना प्रतिशत भाग पर वन पाया जाता है? सत्रह प्रतिशत, पच्चीस प्रतिशत, बाईस प्रतिशत या तेईस प्रतिशत, ठीक है। तो भारत में वन जो है कितना प्रतिशत भाग पर पाया जाता है? बाईस प्रतिशत पर। और होना कितना चाहिए? तो ये तैंतीस प्रतिशत होना चाहिए, ठीक है, जो कि कम है यहाँ पे। अगला है भूपृष्ठ की ऊपरी पतली परत को क्या कहते हैं? जो जमीन होता है उसका ऊपरी परत क्या कहलाता है? चट्टान, मृदा, खनिज या कोई नहीं। तो ये जो मेरा भूपृष्ठ है इसका ऊपरी परत जिस पर हम लोग खेती बाड़ी करते हैं ये जो होता है उसको मृदा कहते हैं या मिट्टी कहते हैं, ठीक है। तो ये मृदा इसका राइट आंसर हो जाएगा। माइका युक्त मिट्टी झारखंड के किस जिले में पाई जाती है? माइका युक्त मिट्टी झारखंड के किस जिले में पाई जाती है? ठीक है, ये प्रश्न अभी तक जेएसएससी में चार बार ना, ये एकदम दिमाग में याद रख लीजिएगा। माइका युक्त मिट्टी किसको या ढिबरी युक्त मिट्टी कहाँ पाया जाता है, ये सभी किस कहाँ पाया जाता है, या अबरक वाली मिट्टी कहाँ पाया जाता है, ये सभी जो है आपको झारखंड के कोडरमा जिले में पाया जाता है, ठीक है। कोडरमा जिला में आप जैसे प्रवेश कीजिएगा ना तो सारा रोड चमकता हुआ मिलेगा, सारा रोड क्या हुआ, चमकता हुआ मिलता है। चमकने का कारण क्या है? तो वहाँ पर अबरक का खान है, अबरक का खदान है, जिसके कारण जो भी लोग मायका ले जाते हैं उसको अबरक को मायका भी बोला जाता है, ठीक है, मायका बोला जाता है, उसी को माइका हम लोग बोलते हैं, उसी को ढिबरा हम लोग बोलते हैं, क्या बोलते हैं, ढिबरा। याद रखिएगा, ये प्रश्न आपको छोड़ने वाला नहीं है, ये प्रश्न आपका JTET में भी आया था अगर आप देखे होंगे तो, ठीक है। तो माइका युक्त मिट्टी या अबरक युक्त मिट्टी झारखंड के किस जिले में पाई जाती है, या चमकती हुई मिट्टी झारखंड के किस जिले में पाई जाती है, कुछ कह सकता है, वो आपको कोडरमा में डाल देना है। किसमें डाल देना है? कोडरमा में। <clears throat> राजमहल क्षेत्र में किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? राजमहल क्षेत्र में किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? पीली मिट्टी, काली मिट्टी, लाल मिट्टी या कुछ नहीं। देखिए, ये अभी जब झारखंड हम आपको पढ़ाएंगे ना झारखंड, तो उसमें झारखंड जीके का दस ऐसा ट्रिक है जिससे आपका पूरा झारखंड कंप्लीट हो जाएगा, समझ गया। तो मिट्टी वाला भी ट्रिक हम देंगे। फिलहाल इसका एक ट्रिक है, राजा साहेब जानत बड़े पलामू के जलवा लाल, ठीक पर राजा साहेब जानत बड़े पलामू के जलवा लाल, तो राजा के सामने आएगा का ना, और राजा साहब यानी राजमहल ट्रैप, उसमें का पाई जाती है? काली मिट्टी, ठीक है। इसका हम ट्रिक देंगे, आप सिर्फ कमेंट कीजिएगा कि झारखंड जीके का ट्रिक चाहिए, आपको झारखंड जीके हम ट्रिक से यहाँ पर कंप्लीट करवा देंगे, लेकिन कमेंट आपको जरूर करना होगा और वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा, ठीक है। चलिए अगला देखिए, ढालू स्थान पर किस प्रकार की जुताई की जाती है? यह भी जेएसएससी में पूछा गया है। समुच्च रेखीय जुताई, ढाल वाली जुताई, दुग्ध मेखला जुताई या हरा वर्णक जुताई, ठीक है। तो ढाल वाले स्थान पर समुच्च रेखीय जुताई की जाती है। धान अथवा गेहूं द्वारा मिट्टी से किसका अवशोषण होता है? धान अथवा गेहूं द्वारा मिट्टी से किसका अवशोषण होता है? कार्बन, सल्फर, नाइट्रोजन या कोई नहीं। देखिए कोई भी फसल जो होता है ना, कोई भी फसल वो मिट्टी से क्या अवशोषण करता है? नाइट्रोजन। क्या अवशोषण करता है? नाइट्रोजन। देखिए इसीलिए कहा जाता है कि एक ही स्थान पर लगातार एक फसल नहीं लगाना चाहिए, बदल बदल के लगाना चाहिए, ठीक है। जैसे अगर आप एक ही जगह पर आपने यहाँ पर अगर फसल जो किया वो आपका जो था चना का है, तो वहाँ पर वहाँ पर मिट्टी में क्या हो जाता है, दलहन का है, तो नाइट्रोजन की प्रधानता हो जाती है, नाइट्रोजन अधिक हो जाता है, ठीक है। तो उसके बाद हम किस तरह का फसल कर लेते हैं, वहाँ पर नाइट्रोजन जो अवशोषण करने वाला है उसमें गेहूँ कर लेंगे, उसमें मक्का कर लेंगे। अब क्या होगा यहाँ पर, तो जो मिट्टी है उसका बैलेंस बन जाएगा, ठीक है। इसीलिए एक एक फसल अगर दलहनी करते हैं तो दूसरी फसल जो है यहाँ पर हम लोग खरीफ फसल को भी कर लेंगे, ठीक है। चलिए देखिए अगला, दलहन पौधे की जड़ें मिट्टी में किसका पोषण करती है? दलहन पौधे की जड़ें मिट्टी में किसका पोषण करती है? सल्फर, कार्बन, नाइट्रोजन या फास्फोरस, ठीक है। तो दलहनी पौधों के जड़ें में क्या पाया जाता है? नाइट्रोजन का पोषण ये करती है, ठीक है। किसका पोषण करती है? नाइट्रोजन का। दलहन पौधों की जड़ों में कौन सा बैक्टीरिया पाया जाता है? ये प्रश्न आपका जेएसएससी में तीन बार पूछ दिया गया है। दलहनी पौधों की जड़ों में कौन सा जीवाणु पाया जाता है, ठीक है। तो कौन सा जीवाणु पाया जाता है? हरा फल होता है, लेग्यूम होता है, राइजोबियम होता है या कोई नहीं, ठीक है। तो दलहनी पौधों के जड़ों में सूक्ष्म जीव राइजोबियम पाया जाता है। क्या पाया जाता है? राइजोबियम पाया जाता है, जो मिट्टी में पोषक तत्वों को प्रदान करता है। जल कैसा संसाधन है? नवीकरणीय संसाधन और नवीकरणीय संसाधन, जैव संसाधन या कोई नहीं, ठीक है। तो जल क्या है? ये नवीकरणीय संसाधन के अंतर्गत आता है, क्योंकि ये प्राकृतिक प्रदत्त है। अगर कम होती है तो फिर प्रकृति द्वारा यहाँ पर फिर से हो जाती है, यानी इससे जल चक्र का काम चलते रहता है, जल चक्र का काम चलते रहता है, इसलिए जल जो है आपको नवीकरणीय संसाधन में चला जाएगा, ठीक है। पृथ्वी के भूपृष्ठ का कितना भाग जल से घिरा हुआ है? पृथ्वी के भूपृष्ठ का कितना भाग जल से घिरा हुआ है? एक तिहाई, दो तिहाई, तीन चौथाई या कोई नहीं, ठीक है। देखिए आपको बता देते हैं यहाँ पर दो तरह के ऑप्शन, एक दो तिहाई भाग भी कहीं को देखने को मिलता है, कहीं पर तीन चौथाई भाग भी देखने को मिलता है, लेकिन ये दोनों चीज एक साथ नहीं दिया हुआ रहेगा, ठीक है। चाहे तो तीन चौथाई दिया रहता है, चाहे तो दो तिहाई दिया हुआ रहता है। अगर दोनों भी है तो आपको यहाँ पर क्या करना है कि तीन चौथाई में मारिएगा, ठीक है, तीन चौथाई में मार लीजिएगा, ओके। और ये नहीं रहे तो आपका राइट आंसर हो जाएगा दो तिहाई भाग में, ठीक है। ऑप्शन को देखना पड़ेगा। महासागर का जल किस प्रकार का जल है? लवणीय जल, खारा जल, नमकीन जल या सभी, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए महासागर का जल है वो कैसा है? खारा जल है, महासागरीय जल खारा जल है, इसको कहेंगे तो नमकीन जल है, और उसी को कहते हैं तो लवणीय जल, यानी तीनों कहा जाता है, खारा लवणीय भी कहा जाता है, खारा भी। यहाँ पर कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। तो महासागर का जल आप पी नहीं सकते हैं। एक बार सैनिक लोगों ने अपनी गाथा में लिखी हुई थी कि महासागर में जल बहुत है लेकिन पीने से पीने से भी पानी मर रहे हैं। यह सैनिक की गाथा है। क्यों? क्योंकि उसमें जो मर्चेंट नेवी लोग जाते हैं तो महासागर में जब भी वो क्या करते हैं, ट्रिप करके आते हैं, तो अगर उनका जो है पानी समाप्त हो जाता है तो क्या है, पानी के ढेर में ही जा रहे हैं, पानी में ही जा रहे हैं, लेकिन क्या है, वो मर सकते हैं पानी के बिना, ठीक है। तो इसलिए महासागर का जल कैसा है, लवणीय है, खारा भी है, नमकीन भी है, यानी इसका राइट आंसर सभी होगा, ठीक है। अगला है, पृथ्वी पर कितना प्रतिशत महासागरीय जल लवणीय जल है, ठीक है। कितना प्रतिशत भाग महासागरीय जल लवणीय जल है, तो पृथ्वी पर कितना है? देखिए यहाँ पर जो महासागर में जल पाया जाता है ना, वो आपका होता है नाइन्टी सेवन परसेंट, ठीक है। कितना होता है? नाइन्टी सेवन परसेंट होता है वो लवणीय जल है। मतलब ये क्या है? लवणीय जल है, इसी को कहिए खारा जल है। पृथ्वी पर कितना महासागरीय जल है, ठीक है। ये सभी देखिए अब जैसे आर्टिस्ट निकल के आ रहा है और आपको लग रहा है कि हमने परीक्षा दिया था, ये प्रश्न आया था हमसे छूटा है, तो आप लोग मिस मत कीजिए, ठीक है। सामाजिक विज्ञान को तो ऐसा हम यहाँ पर हलवा बना दिए हैं ना कि चाहे आप यहाँ पर पॉलिटिकल को देखिएगा, चाहे आप यहाँ पर आप देख लीजिएगा ज्योग्राफी को, चाहे हिस्ट्री को, पूरा हलवा बना दे रहे हैं। टेंथ तक का जो आप देख लिए ना, तो यहाँ से चाहे आपका पेपर थ्री में छप रहा है, चाहे पेपर फोर में छप रहा है, बता दे रहे हैं यहाँ से आपका प्रश्न अगर पेपर फोर में है तो आपको फोर्टी परसेंट भिड़ना ही भिड़ना है, और अगर पेपर थ्री में है तो यहाँ से तो सिक्सटी और सेवेंटी परसेंट आपको लड़ जाएगा, एकदम लड़ेगा, ठीक है। तो आप नोट्स लेना कभी नहीं भूलिएगा और पढ़ना जितना भी हो सके जल्दी जल्दी लेकर के पढ़ लीजिए, परीक्षा बहुत नज़दीक है, ठीक है। अगला, पृथ्वी पर कितना भाग अलवणीय जल या मीठा जल होता है? देखिए लवणीय, लवणीय क्या होता है? लवणीय, लवणीय मतलब क्या होता है? लवण युक्त, यानी वो खारा भी होता है, वो नमकीन भी होता है। लेकिन अलवणीय जल अवरी उसमें खारा नहीं रहेगा, नमकीन नहीं रहेगा, उसको हम लोग कहते हैं मीठा जल। क्या कहते हैं? मीठा जल, जो हम लोग किसका, तो पीने के काम में उपयोग लाते हैं, ठीक है। तो पीने के काम में उपयोग लाते हैं, वो कितना परसेंट है? चार परसेंट, पाँच परसेंट, दो परसेंट या दो पॉइंट सेवन परसेंट। देखिए ये प्रश्न अभी तक झारखंड में जो टीचर बनने के लिए था ना, तो ये आपको 2008 में भी आया हुआ था, ठीक है। 2008 का एग्जाम हुआ उसमें भी आया, 2012 का एग्जाम हुआ उसमें भी आया, और यहाँ पर अभी JTET में भी ये प्रश्न पूछ दिया गया था, ठीक है। तो ये जल वाला चैप्टर जो है ना, आप देख ही लीजिएगा, एकदम एक प्रश्न यहाँ से आता है। तो अब देखिए अलवणीय जल या मीठा जल कितना है, ठीक है। तो देखिए इसका जो परसेंटेज है ना, ऐसे तीन परसेंट होगा, लेकिन आपको तीन परसेंट बहुत कम देता है, आपको देगा दो दशमलव पाँच या दो दशमलव छः या दो दशमलव सात, इस तरह का नज़दीकी देगा। तो याद रखिएगा दो दशमलव पाँच से लेके दो दशमलव नौ के बीच वाला जो है उसको आप टेकिंग करिएगा, नहीं तो ऐसे ऑप्शन कंफ्यूज नहीं करता है, यानी चार परसेंट, दो परसेंट, तीन परसेंट और देगा यहाँ पर छः परसेंट, तो तीन परसेंट वाला कर लीजिएगा, लेकिन ये दो दशमलव पाँच से दो दशमलव नौ के बीच में एक ऑप्शन देता है, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, जिन वनों के वृक्ष वर्ष के किसी भी ऋतु में अपनी पत्तियां एक साथ नहीं गिराते उन्हें कौन सा वन कहते हैं? सदाहरित वन, पर्णपाती वन, कंटीली वन या कोई नहीं, ठीक है। तो उसको हम लोग क्या कहते हैं? सदा हरित वन के नाम से जानते हैं। एक साथ जो है सभी पत्तियों को नहीं गिराती, वो धीरे धीरे गिरते रहता है। वैसे वन जो किसी विशेष ऋतु में अपनी पत्तियों की किसी विशेष ऋतु एक साथ गिरा देते हैं उन्हें कौन सा वन कहते हैं? सदाहरित वन, पर्णपाती वन, कंटीली वन या कोई नहीं, ठीक है। तो उन्हें हम लोग पर्णपाती वन कहते हैं, जो एक ही साथ अपने सारे पत्तियों को गिरा देते हैं और एक ही साथ वहां पर फिर से पत्तियां निकलती है उसमें। जंगल में आग लगना क्या कहलाता है? बड़वानल, दावानल, पावानल या कोई नहीं। एम वी वी आई प्रश्न इसको है, ठीक है। एक हज़ार एक बार ही प्रश्न पूछ दिया गया है। तो पूछा कैसा है? तो जो जंगल में आग लगना, और एगो पूछता है पेट में आग लगना को क्या कहते हैं, पेट में आग लगना को क्या कहते हैं, और दूसरा पूछता है जंगल में आग लगना को क्या कहते हैं, ठीक है। एकदम याद रखिएगा, जंगल में आग लगना को क्या कहते हैं और पेट में आग लगना को क्या कहते हैं। दो प्रश्न एकदम हंड्रेड परसेंट छप जाता है, ठीक है। तो देखिए पेट में जो आग लगता है ना, पेट में, तो पेट में हम लोग का पाया जाता है देखिए बड़ी आंत, क्या पाया जाता है, बड़ी आंत। तो बड़ी आंत पाया जाता है, इसलिए ब से बड़वा नल याद रखिएगा, बड़वा नल याद रखिएगा जी, ठीक है। क्या याद रख लीजिएगा आप लोग, बड़वा नल। पेट, पेट में आग लगता है तो पेट में बड़ी आंत पाया जाता है और बड़ी में ब है, इसलिए इसको याद रखिएगा बड़वा नल। एकदम क्लियर क्लियर इसको कर लीजिएगा और ऐसी समझिएगा, नहीं तो रटने वाला जो है ना बड्डी लोग कंफ्यूज किया। और प्रश्न बार बार आपका झारखंड में तो हर बारे पूछिए दे रहा है, समझे। तो आप सभी जरूर देख लीजिएगा। अब देखिए, अब जंगल में आग लगने वाले को क्या कहेंगे, इसको कैसे याद कर ले कि एकदम दिमागवा में हमार बनल रहे और हम कहिनो ना भुलाएं। अब बताइए कैसे होगा। तो देखिए जंगल में कैसे याद रखिएगा, जंगल, ये जंगल होता है ना जी, तो जंगल में जड़ी बूटी पाया जाता है। जंगल में क्या पाया जाता है, जड़ी बूटी, और जड़ी बूटी से क्या बनता है जी, दवा बनता है, ठीक है। तो जंगल में दवा वाला पेड़ पाया जाता है, तो दवा वाला पाया जाएगा तो ओकरा क्या कहेंगे, दवा वाला के कहेंगे दावा नल। याद हो गया, दवा वाला के क्या कहेंगे, दावा नल जंगल में। तो एकदम याद रखिएगा, जंगल में क्या मिलता है, तो जंगल में क्या मिलता है, दावा। जंगल में क्या मिलता है, दावा, ठीक है। जंगल में पेड़ जड़ी बूटी होता है, जंगल में जड़ी बूटी होता है, जड़ी बूटी से मिलता है दावा, और उसी को हम कहेंगे दावा नल, उसी को क्या कहेंगे, दावा नल। याद हो गया एकदम कंफर्म। तो देखिए, तो जंगल में लगने वाली आग को दावानल कहते हैं। एकदम यहाँ से एक प्रश्न छप रहा है। अब बताइए, इसी तरह से जैसे आर्टिकल हम सारा चीज आपको यहाँ पर चैप्टर वाइज अगर दसवां तक आप कर लेते हैं तो देखिए कोई आप बाजारू किताब लिए होंगे, आज हम आपको हंड्रेड परसेंट मुहर मार के दे देते हैं। कोई आप बाजारू किताब लिए होंगे और खूब रटे होंगे, लेकिन इस तरह से आपको कहीं भी कंसेप्ट क्लियर नहीं होगा। तो हम आपको यहाँ पर पीडीएफ भी दे दे रहे हैं, साथ में आपको यहाँ पर इसका क्लास भी दे दे रहे हैं। इससे ज़्यादा क्या चाहिए इतना चीप रेट में। तो आप सभी अभी अभी वीडियो देखने के बाद तुरंत जुड़ जाइए, और जितना भी समय है, बहुत छोटे छोटे प्रश्न है, सब कुछ देख लीजिए, इंपॉर्टेंट कि आपको यहाँ पर स्कोर बढ़ जाए आपके एग्जाम में, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा,
मनुष्य में भोजन का पाचन आरंभ होता है। मनुष्य में भोजन का पाचन आरंभ होता है। देखिए कितने अच्छे अच्छे प्रश्न आपके J C E R T text book में दिए गए हैं और सभी प्रश्न देखिए कहीं ना कहीं हरियाणा में, राजस्थान में सभी जगह पूछे गए हैं, ठीक है। तो आप ऐसे ही सारे प्रश्नों का यहाँ पर रिवाइज कर लीजिएगा और जे सी ई आर टी का नोट्स यहाँ पर जुड़ करके तैयारी कर लीजिएगा। तो समझिए आपका हंड्रेड परसेंट जो है यहाँ पर पासिंग मार्क्स तो आ ही जाएगा स्कोर, उसमें किसी भी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं होगा। तो आपको जैसे ही वीडियो मिलता है आप ज़रूर यहाँ से क्लासेज को परचेज करके पढ़ लीजिएगा और सारा नोट्स और वीडियो यहाँ देख लीजिएगा, ठीक है। तो मनुष्य में भोजन का पाचन आरंभ होता है मुख से,
छोटी आंत से, बड़ी आंत से या कोई नहीं, ठीक है। तो भोजन के देखिए पाचन का प्रारंभ क्या होता है, तो जो हमारा मुख होता है उसमें जैसे ही हम यहाँ पर भोजन को डालते हैं, ठीक है, तो भोजन का पाचन जो है वहीं से प्रारंभ होना शुरू हो जाता है, ठीक है। तो मनुष्य में भोजन का पाचन कहाँ से प्रारंभ होता है? आंसर होगा मुख से। क्या आंसर होगा? मुख से, मुंह से भोजन का पाचन प्रारंभ होता है। अगला, मनुष्य में भोजन का पाचन समाप्त हो जाता है बड़ी आंत में, छोटी आंत में, मुख में या आमाशय में, ठीक है। यानी मनुष्य में भोजन का पाचन जो है कहाँ पूरा हो जाता है? समाप्त हो जाता है, ठीक है। तो ये आपका ऑप्शन दिया है बड़ी आंत, छोटी आंत, मुख में या आमाशय में। ये राजस्थान टेट का प्रश्न है, राजस्थान टेट में 2013 में पूछा गया प्रश्न है, ठीक है। तो मनुष्य में भोजन का पाचन समाप्त हो जाता है कहाँ पे आपको बताना है, तो इसका राइट आंसर देखिए होगा आपका छोटी आंत में, छोटी आंत में ही भोजन पचता है। अगला है, मनुष्य में अवशोषण की क्रिया होती है, मनुष्यों में अवशोषण की क्रिया होती है बड़ी आंत में, छोटी आंत में, मुख में, आमाशय में। कहाँ पर होता है? हरियाणा टेट का प्रश्न है ये। तो मनुष्य में जो अवशोषण की क्रिया होती है, भोजन को अवशोषित किया जाता है, वो आपको छोटी आंत में ही सारा कार्यक्रम होता है, इसलिए इसको जाएगा छोटी आंत में। वह प्रक्रिया जिसके द्वारा अपचित खाद्य पदार्थ शरीर से बाहर निकल दिया जाता है, वह प्रक्रिया को क्या कहलाता है? ठीक है, पाचन, परिपाचन, उत्सर्जन, ठीक है। तो उत्सर्जन वह प्रक्रिया है, उत्सर्जन वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा अपचित पदार्थ जो है, खाद्य पदार्थ शरीर से बाहर निकल जाता है, ठीक है। तो किसी भी को शरीर से बाहर निकालना क्या कहलाता है आपका? तो उत्सर्जन कहलाता है, ठीक है। क्या कहलाता है? उत्सर्जन कहलाता है। तो इसका राइट आंसर उत्सर्जन हो जाएगा। अगला प्रश्न है, दूध के दांतों की संख्या होती है, दूध के दांतों की संख्या होती है पंद्रह, बीस, पच्चीस, बत्तीस या कोई नहीं, ठीक है। तो दूध के दांतों की संख्या कितनी होती है आपको बताना है। तो दूध के दांतों की संख्या कितनी होती है? यहाँ पर बीस होती है। दूध के दांत कितने होते हैं? बीस होते हैं। ये पूछा गया प्रश्न कहाँ था? ये राजस्थान टेट में पूछा गया था। कहाँ पर पूछा गया था? राजस्थान टेट में पूछा गया था। अगला है, अस्थाई दांत की संख्या कितनी होती है? अस्थाई दांत की संख्या कितनी होती है? बीस, बाईस, बत्तीस, अट्ठाईस, ठीक है। तो हमारे शरीर में जो अस्थाई दांत होते हैं वो कितने होते हैं? तो अस्थाई दांत की संख्या जो होती है वो आपका बत्तीस होता है। अस्थाई दांत की संख्या बत्तीस होता है। ये हिमाचल टेट का पूछा गया प्रश्न है। कहाँ पर? हिमाचल टेट का।
अगला प्रश्न है, मनुष्य के जीवन काल में दांत कितनी बार निकलता है? बताना है आपको। मनुष्य के जीवन काल में दांत कितनी बार निकलता है? एक बार, दो बार, अनंत बार या कोई नहीं, ठीक है। तो मनुष्य के जीवन काल में दांत कितनी बार निकलता है? दो बार निकलता है और ये एच टेट का प्रश्न है। तो देखिए सारा प्रश्न आपका कहीं ना कहीं एन सी आर टी कह लीजिए, जे सी आर टी कह लीजिए, तो यहाँ जैक है तो जे सी आर टी को आप देखते होंगे, वहाँ जहाँ जो राजस्थान है तो राजस्थान अपना आर सी आर टी को देखेगा, ठीक है। तो इस तरह से आपका सब जगह का यही रहता है, सिर्फ नाम बदल जाता है। तो आप सभी देखिए यहाँ पर जे सी आर टी से ज़रूर पढ़ लीजिएगा, क्योंकि ज़्यादातर प्रश्न आपके जे सी आर टी के नोट से रहेंगे। आप जो है अगर किसी बाजारों किताब गाइड्स के चक्कर में पड़े हुए हैं या बड़े-बड़े चैनल पर गए हुए हैं तो आप बहुत चीज़ें आपको पढ़ा दी जाएगी जो कि आप कंफ्यूज हो जाएंगे। आप उतना ही पढ़ें जो आपके एग्जाम में छप रहे हैं, जो एग्जाम में आ रहे हैं। वो कहाँ से आ रहा है? तो जैसी आर टी टेक्स्ट बुक से ही आ रहा है, कहीं बाहर से नहीं आएगा। तो आप अभी के अभी देख लीजिएगा। यदि आप यहाँ पर झारखंड में होने वाले एग्जाम के लिए एक से पाँच के शिक्षक पात्रता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो यह आपका जीके सेक्शन के अंतर्गत चला जाएगा और यहाँ पर सिक्स टू एट की तैयारी कर रहे हैं तो ये विज्ञान शिक्षक के अंतर्गत चला जाएगा। तो आपको दोनों के लिए ही ये ऑप्शन चल रहा है, तो आप सभी अवश्य जुड़ जाइएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिएगा, जीभ का मुख्य कार्य है, जीभ का मुख्य कार्य है भोजन को लार से मिलाना, दूसरा निगलने में सहायता करना, बोलने में सहायता करना या सभी। तो इसका राइट आंसर होगा सभी, क्योंकि जीभ का मुख्य कार्य ये सभी है, ठीक है, ये सभी जरूरी है, तो जीभ का मुख्य कार्य ये सभी आंसर हो जाएगा। अमाशय में कौन सा रस स्रावित होता है? अमाशय में कौन सा रस स्रावित होता है? पालक पदार्थ का रस, जठर रस, पिट्ठा रस या कोई नहीं, ठीक है। ये आपका यूपी टेट और एमपी टेट का पूछा गया प्रश्न है, आप समझ जाइए। तो अमाशय में जठर रस होता है, कौन सा रस होता है? जठर रस स्रावित होते रहता है, जिसके कारण भोजन का पाचन होता है। अमाशय में कौन सा अम्ल पाया जाता है? अमाशय में कौन सा अम्ल पाया जाता है? एक हज़ार एक बार ये प्रश्न पूछा गया है, आपको हम बता देते हैं कितने बार आया है। एक हज़ार एक बार ये प्रश्न आपके एग्जाम में अब तक आ गया है और बहुत ही एम बी वी आई है, जितना भी कहिए कम होगा, ठीक है। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, नाइट्रिक अम्ल, सल्फ्यूरिक अम्ल या कोई नहीं, ठीक है। तो इसमें इसीलिए हम किसी राज्य के शिक्षक पात्रता परीक्षा का नाम नहीं ले रहे, सभी राज्य में ये प्रश्न पूछा गया है और आपका झारखंड में भी पूछा गया है प्रश्न, ठीक है। तमाशे में जो पाया जाता है वो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल पाया जाता है, जो भोजन को यहाँ पर क्या करता है, पचाता है, ठीक है। तो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल पाया जाता है, याद रखिएगा, एच सी एल पाया जाता है।
अमाशय का आंतरिक सतह किस झिल्ली का बना होता है आपको बताना है। अमाशय का जो आंतरिक सतह है वो किस झिल्ली का बना होता है बताना है। पिट्टर झिल्ली, श्लेष्मा झिल्ली, पिट्यूटर झिल्ली, कोई नहीं, ठीक है। तो अमाशय का जो आंतरिक सतह होता है वो देखिए आपका श्लेष्मा झिल्ली का बना होता है। किसका बना होता है? श्लेष्मा झिल्ली का बना होता है ना, याद रखिएगा, श्लेष्मा झिल्ली अमाशय का आंतरिक सतह बना होता है।